ह्यूमन रिसोर्सेस। अपने Ayurvedic फ्रेंचाइज व्यवसाय के लिए employees को कैसे हायर करें और कैसे मैनेज करें, इसके बारे में यहाँ सजेशन दिए गए हैं। हायरिंग। अपनी आवश्यकताओं को परिभाषित करें। हायरिंग शुरू करने से पहले अपनी आवश्यकताओं को परिभाषित करना महत्वपूर्ण है। आपको अपने कर्मचारियों में किस प्रकार के कौशल और अनुभव की आवश्यकता है? जिन पदों पर आप हायरिंग कर रहे हैं, उनकी जिम्मेदारियां क्या है? जॉब डिस्क्रिप्शन बनाएं। एक बार जब आप अपनी ज़रूरतें जान लेते हैं, तो आप जॉब का डिस्क्रिप्शन बना सकते हैं। इसमें पद की जिम्मेदारियां, आवश्यक स्किल्स और एक्सपीरियंस और सैलरी रेंज शामिल होनी चाहिए। एप्लीकेंट्स की स्क्रीनिंग करें। एक बार जब आपके पास नौकरी की डिस्क्रिप्शन हो, तो आप आवेदकों की स्क्रीनिंग शुरू कर सकते हैं। यह बायोडेटा और कवर लेटर की समीक्षा करके, साक्षात्कार आयोजित करके और संदर्भों की जांच करके किया जा सकता है। एक ऑफर बनाएं। एक बार जब आपको सही उम्मीदवार मिल जाए, तो आप एक ऑफर दे सकते हैं। इसमें सैलरी, बेनिफिट्स और स्टार्ट डेट शामिल होनी चाहिए। मैनेजिंग एक्सपेक्टेशंस निर्धारित करें। एक बार जब आप कर्मचारियों को काम पर रख लेते हैं, तो एक्सपेक्टेशंस निर्धारित करना महत्वपूर्ण है। इसमें कंपनी की पॉलिसीज और प्रोसीजर्स, आप किस तरह की परफॉर्मेंस की एक्सपेक्टेशंस रखते हो और एक्सपेक्टेशंस को पूरा न करने के परिणाम शामिल है। ट्रेनिंग प्रदान करना। अपने कर्मचारियों को ट्रेनिंग प्रदान करना महत्वपूर्ण है ताकि वे अपने काम में सफल हो सकें। यह ट्रेनिंग रेगुलर बेसिस पर होती रहनी चाहिए और कर्मचारी की विशिष्ट आवश्यकताओं के अनुरूप बनाई गई होनी चाहिए। फीडबैक प्रदान करें। अपने कर्मचारियों को उनके प्रदर्शन पर फीडबैक देना महत्वपूर्ण है। यह फीडबैक रचनात्मक होना चाहिए और कर्मचारी को सुधार करने में मदद करनी चाहिए। कर्मचारियों को प्रेरित करें। अपने कर्मचारियों को प्रेरित करना महत्वपूर्ण है ताकि वे अपने काम में लगे रहें। ऐसा उन्हें प्रगति और विकास के अवसर प्रदान करके, उनकी उपलब्धियों को पहचान कर और सकारात्मक कार्य वातावरण बनाकर किया जा सकता है। विवादों का समाधान करें। किसी भी कार्यस्थल पर संघर्ष अपरिहार्य है।
विवादों को सुलझाने के लिए एक प्रक्रिया का होना जरूरी है ताकि वे आगे न बढ़े। कर्मचारियों को बर्खास्त करना। कुछ मामलों में कर्मचारियों को बर्खास्त करना आवश्यक हो सकता है। यह केवल अंतिम उपाय के रूप में किया जाना चाहिए और निष्पक्ष और सुसंगत तरीके से किया जाना चाहिए। निष्कर्ष। इन युक्तियों का पालन करके आप अपने Ayurvedic franchise business के लिए कर्मचारियों को सफलतापूर्वक हायर और मैनेज कर सकते हैं।